आदम दमी सुलेलावसलम ने रोका है उसने क्या का था कि जिस औरत ने बच्चे को जिन्दा गाड़ा उसको और जिस बच्चे को गाड़ा गया उसको दोनों जहनमी है जिन्दा गाड़ा है ना और आप इस बात से खिलाफ को जिसको जिन्दा गाड़ा गया है वो और जिसको जिन्दा गाड़ा गया वो दोनों जहनमी है आप इस चीज़ को मानते हैं हाँ मानता हूँ जिन्दा गाड़ा है वो जहन्मी है बेतरी और जिसको गाड़ा गया वो भी जहन्मी है जिसको गाड़ा गया किसको में समझ में नहीं आया जिस ये ले पढ़े दरा जिस बच्ची को जमीन में जिन्दा गाड़ा गया वो और जिसने उसे जिन्दा गाड़ा वो दोनो जहनमी है पढ़िएगा दोनो बत एक ही है ना दो भी एक ही बोल रहे है ना क्या एक बोल रहे है इंगलिस आती प्यारे भाई नहीं आती बैए यही मसला है उर्दू नहीं है क्या एनम्स साब इसका ठीक है उर्दू मेरा अर्दू भी नहीं आती तो बात किसमें कर रहा है तुबाई चाइनीश में बात कर रहा है नहीं मेरा सावाल हिए है कि जब आप मुहम्मट बच्चियों को दफनाने को रोक दिया कुछ भी करके आप लोग देखो मानने वाले मताली देते हैं ये देखो इबने हाते में है कि जिन्दा दफन करने वाली और जिसे दिफन किया गया है दोनों जहन्नम में है अब मुझे बताओ वो बच्ची जिसको जिन्दा दफन किया गया उसका क्या कसूर है कि वो जहन्नम में है ने ने उस पर मेरे डिबेट नहीं करना उस पर मैं अभी तयार नहीं हो या मत्लब देटी करना लो यार अब इसको यार उर्दू भी देदी मैं अच्छा ये देखो पढ़ो इसको अच्छा मैं पढ़ दो उर्दू समझ में आती है आपको जी अभी हातिम में है जिन्दा दफन करने वाली और जिसे दफन किया है दोनों जहन्नम में अब बताओ जिसको दफन किया गया उसको क्यों जहाननम मिले इसके अनर में ज्यादा नहीं पढ़ा था वो जिन्दा दिफन हो गया है हाँ तो अभी बताया ना मेरे को हदिस नहीं आया मैं पढ़ के बाद में बता दूँँगा कभी बताएंगे अब मेरे साम्हें रखे ना तकी हम भी उसके अंदर तक् sır से नहीं कया अम जाते के बात में आऊंगा कब जाते gotta bi गङ कब जाते है है कि तफसील में में बात में आऊंगा लेकिन मेरे सवाल हो नहीं है मेरे भवाई अप技 तुम्हें घृड ingredients कभू पढ़ेंगे तुम्हें मैं फिर से आ जाओंगा वो पढ़के कशिल करके कभू आएंगे वो छोड़ो भाई अभी की जाके नहीं पढ़ते तुम्हें जाको उठाओ जी आलिमा को चंदे दे दे को उनको खिला खिला को उनके पेटा बढ़े करको तुम लोगा रखे नहीं जाको उठाओ जी जाके मस्जिद में पूछो की ऐसा मस्ज़ा लिखा है यह काम केजिए जो आप यह पड़े है ना वह जिसमें से निकाले है ना हाँ वो पूरा पड़के बढ़ता है या भी रहे वह कुछ नमब रहे हैं आतिम में है जिन्दा दफन करने वाली और जिसे दफन किया है दोनों जहन्नम में है आसान सिया सितम से देता हूं मिश्वा आपका कलेजा जो है वो हिल नहीं जाता इसी बाते सुनके नहीं हलता क्यों आप निर्दे है क्यों कि आइशा नहीं है फिर यार मेरे सामने इसी बात आ जाए कि सुनो सुनो लास वर्ड भाई मेरे सामने अगर ये बात आ जाए कि मैं जिसको सबसे जादा चाहता हूं और उसको मैं रोल मॉडल समझता हूं उसको दुनिया का बहतरीन इंसान समझता हूं वो अगर इस तरीके की बात करे कि किसी को जिन्दा दफन किया गया यानि जिसको जिन्दा दफन किया जिसने जिन्दा दफन किया उसको जहन्नम है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं जिसको जिन्दा दफन किया गया उ शायद आगे से ना हो इसलिए उस लड़की को भी जिन्दा करने फिर जाहनम मिल सकते है ऐसा बोल रहे होंगा अच्छा उसकी कोई गलती है जिसको दफन किया गया उसकी कोई गलती है कोई मुश्किल नहीं हैं अरे भाई जिसने किया उससे पूछो कोई मुश्किल नहीं मैं पूछ रहा हूं जिसको दफन किया गया उसकी कोई गलती है वो कयामत के दिखा जाएगा उसकी गलती है यानि आप से पूछ रहा हूं आपका दिमाग चलता है ने चलता गू खाते या खाना खाते आपके जैसे तो नहीं है गू खाने वाला एक काम की जिए आप इंजे प्रूफ कर देजे आप नहीं घू नहीं खाते हैं मैं आपको जिन्दे की भर का जो वीडियो है ना आपका जब पाइदा है हो जब से मर्द हो वो पूरा वीडियो लेका के देजिए मैं फ्रूफ हो जाओंगा मैं मालूंगा आप गू नहीं खाते आच्छा तो कभी हमारी मुलाकात होगी तो मैं आपको बता दूँगा मैं गू नहीं लेकिन आप जिस तरीके से और्ग्युमेंट दे रहे हैं उससे तो यही साबित हो रहा है कि आप खाना नहीं खाते बलके गू खाते क्योंकि आपके भेजा नहीं आपके सर में भेजा नहीं है बरके गू भरा हुआ है आप खुछ सोचो कि जिसको जिन्दा दफन किया गया उसकी क्या गलती है प्यारे भाई थोड़ा तो दिमाग लगा हो उसकी क्या गलती है जो भी अल्ला की मर्जी है अरे अल्ला की मर्जी मतलब यह आपका अल्ला जो है वो नाइंसाफी करता है अलो नाइंसाफी करता है नाइंसाफी करता है नाइंसाफी करता है हाँ मुर्गी है अब एक में आप खरीदे आप मुर्गी मोलके खरीद रहे हैं फिर आप उसको काटने जा रहे हो पिर तो बेखा जारी क्या आप जारी मुर्गी की आवा जारी है अलो कि अरे मुर्गी को आप काट के खाने जारे हो मैंने बोला आपको हाँ तो मैंने बोला आपको मुर्गी क्या बोले समझ में आ रहा क्या बोलना चाहरे मुर्गी काट को खाने जा रहे तो आगे क्या अब उसको काट के खाने जा रहे हो मैंने बोला मुर्गी को मत काट के खाओ उसको पालो यार साहिल मुर्गी खाना बन गया यार आगे चले इसको छोड़े दो गेंटे से मुर्गी चाट के काव ही हो रही है आगे दी चल रहा है मुझे लग रहा मुर्गी खाने है बैटा हो में इस मुर्गी वाले को मुर्गी के टपे में बेहिते यार लास वर भाई तुम कितने पड़े लिको प्यारे भाई लास वर भाई कितना पड़े लिके आप जितना मुर्गी यां पड़ती है मुर्गी जितना पड़ा हो है यार गाई जस्ट इम्मैजिन यार जो कल हमारी स्टीम में एक भाई जो आये थे और ये जो अभी भाई आये है जस्ट इम्मैजिन इसलाम ने इनकी जहनियत कैसी बना दिये आइमीन लिटरली जो मैंने ये टर्म दिया है दिमागी अपंग इसका कोई इंकार कर ही नहीं सकता कि मुमिन दिमागी अपंग होता है ओ मैन इतने बुल्शिट आर्ग्यूमेंट है कि इनसान कैसे दे सकता है और इतना confidence के साथ हद है यार यार जो मुमीन हज़ाद हमको सुनते है यार और थोड़ा सा दिमाग चलता है थोड़ा आप लोग सोचो यार ये क्या है इसलाम क्या बना दे रहा है आप लोगों को थोड़ा सोचो यार निकलो इस गंदगी से वो चला गया क्या भाई हाँ वो निकल गया खुदी मिस्टर जाइद साब है मिस्टर जाइद मिस्टर जाइद अन्म्यूट कीजिए यार इसका नाम हिंदू नाम नहीं है में को तो नजर नहीं आ रहा है अनकित जैशिवाल ये प्योर हिंदू नाम है ना अनकित जैशिवाल शुद्ध हिंदू नाम है है ना खुदी बाग गया सच्चा मौमिन साब मिस्टर सच्चा मौमिन इसका नाम है रंदीब गुतमान ये भी हिंदू है वह भी दो नमबर है निकाल दिया मैंने अतास अतोज अतोज मिस्टर यार आप अतोज अतोज साब अपना माइक और कैमरे को परमिशन तो दो ताके आप से बात की जा सके माइक और कैमरे को परमिशन दो ताके आप से बात की जा सके ऐसे कैसे बात की जा सकती है अल्ला के नाम से एक बंदा आया है इसको साहिल साभ ये ब्लॉक होने आया जी मिस्टर अल्ला बैन फ्रम स्टूडियो पे मैंने क्लिक कर दिया कोई मस्टला नी भाई निकल जा तू अब बैन हो गया मिस्टर टोनी भाई माईक और कैमरे को परमिशन तो दें कम असकम ताके आपसे बात की जा सके लेसिल साभ थोगा वाए तक लेकर जाँगा जहा पर एक गेम शुरू हो रही है जी जी मिलकुल गो हैड लीज गो हैड तफसीर पढ़ने है यह देखें हर किसम के लोगों को जमा किया जाएगा जैसा के और जगा है आयत में और इनके जोड़े यानी जैसों को जमा करके हदीस में हर शक्स का इस कौम के साथ हशर किया जाएगा, हर शक्स का इस कौम के साथ हशर किया जाएगा, जैसी कौम वैसा ही जो इस जैसे अमाल करती हो अल्लभ ताला फरमाता है तुम तीन तरह के गरो हो जाओगे सिर्फ त्री कुछ वो जिनके दाने हाथ में नामा अमाल होंगे कुछ के बाएं हाथ में कुछ सबकत ले जाने वालों में तो तीन तरह के लोग होंगे लेफ्ट हैंड में जिननों के उनका अमाल होगा और लेफ्ट हैंड में जिनके अमाल होगे वो जहन्नम में जाएंगे राइट हैंड में जिनके अमाल होगे जन्नत में जाएंगे और सबकत ले जाने मिले जो के आगे निकल गए हैं अबने अभी हातम में हदरत अमर बिर खताब ने खुत्बा पढ़ते वे इसायद की तरफ तलावत की रहता हर जमात अपने जैसों में मिल जाएगी दूसरी रिवायत में दो शख्स जिनके आमाल एक जैसे होगे वो या तो जन्ट में जात रहेंगे और जहन्नम में जलेंगे आदो श्ख्स जिनके आमाल एक जैसे होगे यहाद जनल में तीसरी क्या चीज़ है भईी अच्छा मुझाहित फर्माते हैं हर किसम के लोगों के साथ होंगे यही कौल इमाम इपने जरीद भी पसंद करते हैं और यही ठीक भी है साहिल सब अब इन चार बातों में से ठीक कौल कौन सा है कोई मुझे समझा सकता है चार बाते हैं कुरान की दो आयतों के लिए चार बाते हैं मुझे चारों में से बताओ कौन सा सही कौल है दूसरा कॉल यह है कि अर्श के पास से पानी के एक द्रिया जारी होगा, चालिस साल तक बैठा रहेगा, बड़ी बड़ी नुमाया चोरा होगा, इसमें तमाम मड़े सड़े गले उगने लगेंगे, इस तरह हो जाएंगे जो इन्हें पहचानता हो, और अब इन्हें देख ल कि नोबड़ी नोज कि अल्ला कहना क्या चारा है, मतलब कुछ भी फेकम भाग कर दिया है, अल्हम्दलिल्ला, अब हमें मुसल्मान भाई आगे हैं, अगर तो मैं उनके साथ कुरान किया तो बजाता हो, ताके वो हमें समझा सके, अभी हमने तफसीर पड़ी है, इस आइद क इर्फान बर्ड, इर्फान बर्ड चलेगे, आर्फा फिरोज, आर्फा फिरोज साहिबाद, आर्फा फिरोज, यह क्या और रहा है, बार बार नीचे कैसे कि लिया थी, यार, अमित नहीं करो यार, मैं खुद एड़ी है, रिमूफ कर रहा है, यह वापस कैसे निगल जाती है, जब मैं इसे एड़ करता हूं, तो वापस कैसे चलिया थी, बैक्स्टेज कैसे हो जाती है, आर्फा फिरोज, अब यह मिस्टर डबेटर आया है, जी मिस्टर डबेटर, हेलो, जी हेलो, हेलो, हाँ वाज आ रही है, आर इसका जोड़े में बना दिया जाएगा जब रूहों को वापस युनाइट कर दिया जाएगा इंटू टू जोड़े बना के क्या मतलब इसका रूहों को जोड़े बना के डबेटर साल निगल गोरियर क्या हो रहा यार कैसे निकल रहे लोग जी ट्रीम सब आगे और ऑगे और बात कर बदत कर बात कर बात करना बात करना हाद रिमा हागे आपने बात कर भात बात करना निजाता है एक बंदा दूसरे बंदे को ले गया है बात कराने के लिए जुछ ले ना तरु जो पूछना है सर अडम सर वह बंदे को पर त्यार करें फिर ज्वाइन कीजिए गदवारा ठीक है प्लीज ने लीडीज एक एक मिला पूछी ना नहीं स्वारी कर लें पिर दुबारा ज्वाइन कर वाले जिरा कोई मस्ला नहीं एक सवाल एक मैडम के पास कर देन अबत हरु आओ फिर स यए व्यार कर लिना भटवार खें टूर्य्म क्या मुझे संद खुना सक्तित्यों कर लें लाह तडूर्द अध लाह समद लाम यलेट वले मुलेट वले मया कुल्ल को को फरना हत टीग के ए टॉपिक को गोली मारे को और है वेरस वेजिए क्वेशना है कई तो बीसिक्ली अ ए में रिलेशनित है विस राए कि ए सबस्ते हो फ़े हैं जा रुप ए रशा यह वा ट रुट कर जा हमा झाले तो अफ़िड पर थिस अबिस अब स्टिक्रीइट रू आप जिना करेंगे अगर उससे शादी करेंगे, you will be in a relationship of zina, adultery के relationship में होंगे अगर आप उससे शादी करेंगे, इस्लामिकली, आप इंडिया में रहे के non-islamically एक जो आपका पता नहीं कौन सा court है, उस court के थूँआ आप शादी कर सकती है, इंडिया जादत देता है, लेकिन आप फिर मुस्लम नहीं रह सकती है, क्योंकि मुस्लमान होते वे अगर आप शादी करेंगी, तो आप adultery की relationship में हो नहीं कर सकती, आपके पास multiple Qur'an की आयात हैं, उसके अंदर आपको इसको clearly बताया गया है, सुरह बकरा में भी बताया गया है, सुरह मेरे खाल में इहराफ के अंदर भी बताया गया है, जी. Okay, okay, that's it, I don't know what else to say. You have to leave Islam, basically, if you want to marry him. And by the way, as a Muslim ओरत, आप एक non-Muslim मरत के साथ relationship में भी नहीं रह सकती. That is the utmost, क्योंकि आपके सुरह चप्टर नमर 33, क्या नाम है, रुसका मुझे बूल गया, चप्टर नमर 33 की आयत नमर 33 और आयत नमर 59 इसको कहती है, कि मौमिन औरतें को अपने अपने घरों में रहना चाहिए, और भन सबर के बाहर नहीं निकलना चाहिए, जब तक कोई मजबूरी ना हो. Let alone non-Muslim के साथ, अगर आप रिष्टा काईम करते हैं, किसी भी किसम का चाहिए, वो friendship का ही क्यों ना हो. क्योंकि अगर आपने friendship काईम नहीं की, तो फिर आप, यह नहीं के, दूसरी वली दोस्ती में कैसे आ सकती है, that's another big issue, क्योंकि कुरान clearly कहता है, कि आपने मुश्रिकीन के साथ दोस्ती ही नहीं करने, ठीक है, मुश्रिकीन के साथ आते हैं, दोस्ती ही नहीं करने, बाकی चीजे तो बहुत ही दूर की बात हो जाती है, चैप्टर No.33 क्याएट No.28 में आता है, कि कुफार के साथ किसी बी किसम की दोस्ती रखना हराम है, और पेगन्स जो हैं चप्टर नमर फूर की आएट नमर 89 के अंदर कहा जाता है कि पेगन्स के साथ दोस्ती नहीं रखनी, कुफार के साथ, पेगन्स के साथ, जूस के साथ, क्रिश्टिन के साथ, किसी के साथ आपने दोस्ती नहीं रखनी, अगर आप दोस्ती रख सकती हैं त इसके साथ relationship तो बहुत ही दूर की बात है और शादी करने का मतलब है अगर आप Islamic शरीया के अंदर होती ही तो आपको hunter मार मार के मार देना चाहिए था या पत्थर मार मार के संगसार कर देना चाहिए था according to the shariah Islamian क्योंकि आप एक मुसल्मान और अगर आप पहले से शादी शुदा नहीं है फरस्ट टाइम आप भी हरकत करेंगी तो आपको कम असकम सो कोड़े पढ़ेंगे और दूसरी दवा करेंगी तो पत्थर मार मार के मार दिया जाएगा तो आप इस बाई को मुसल्मान कर लें और मेरा ख्याल है कि यह इंतहाई इडियाटिक शक्स होगा अगरे मुसल्मान हो जाए अगरे मेरे चैनल को इतना देखता है इसको पता है कि इसलाम कितनी बड़ी इडियाटिक कल्ट है दूसरा आप नौन मुसल्म हो जाए अलहम्दुलिल्ला इसलाम को अपने पैर की जूती के नीचे रखें तो बेहतरीन आप इकने साथ शादी करें बोलता है आपने अपनी औरतों को मुष्रिक को नहीं देना है ठीक है चैप्टर नमबर टू आयत नमबर दोस्सो एकीस उसकी कोई सी भी तफसीर पढ़ ले आपको पता लग जाएगा कि आपने निकाह नहीं कराना पॉलेथियस्ट वुमिन के साथ अच्छा मर्दों ने भी पॉलेथियस्ट वुमिन के साथ निकाह नहीं करना अच्छा मर्द के साथ निकाह नहीं कर सकता है तो मैंने आपको सारे रेफरेंसेस दे दिये हैं, चैप्टर के नंबर दे दिये हैं, तुम एक पूछना चाथा हूं मैं आपको, यह पोछना चाहता हूं आपको यह नहीं सवाल उन से पूछने दे हैं आपने बात करनी है डिस्कूर्ट पर करें यह नौन मुस्लिम में करें ठीक है अजूँ आप नौन मुसलिम है तर आप नहीं सर रूट खराब होगा मेरी स्ट्रीम का ने हम दुनों साथ में है इसके लिए वहीं मैं कह रहा हूं एस लोंग दुनों ने बात करनी है मैं विलिंग आपने बात करनी है सर आप डिस्कूर्ट पचरें यह नौन मुसलिम में चुड़ें इसके लिए आपको मेरी उर्दू समझ आएगी है हिंदी तूसकी सब्सक्राइब नहीं कर सकती जिना करेंगी उसके बच्चे भी जिना की उलाद होंगे जिना की उलाद होंगे इनको जिना की उलाद होंगे इनको जिना की उलाद को साहिल पर क्या कहते है यार अगर आप एक हिंदू से शादी करेंगी तो आपके बच्चे हरामी किलाएंगे हरामी जो सुभूई खान के साथ में टीवी पे हुआ था जो मुला था टिंगू वाला उसने बोला था ना तो जिना की तेरे बच्चे जिना की उलाद हरामी है वही ही सेम होगा और वह सही था उसको गलत चपेड बढ़ी थी बनने को इसलाम की रूसे यही है या तो इसलाम चोड़ो फिर तो बारे बच्चे हरामी नहीं होंगे मैं मुस्लिम सिचा नी करूँ गया है मैं मुस्लिम सिचा नी करूँ गया है यहां तो किसी मुस्लमान से चाहती करो यह खुद इसलाम चोड़ो क्योंके इसलाम के मताबिक आपके बच्चे हरामी होंगे और आपका यह रिलेशन्शिप एक हरामी रिलेशन्शिप है अब जबाती जवाब के लिए नहीं रेफ्रस वाले जवाब के लिए है अगर आप मुझे कहते हो के नहीं है मैंने हरामी पना नहीं करना भाई इसलाम चोड़ दो लीव इसलाम इसलाम को चोड़ दो फिर करो अलहम्दुलिल्ला फिर हरामी पना नहीं Mr.12Z Mr.12Z Hello यह मुसल्मान है आप Adam शिकर भाई मुसल्मान है आप मैं मुसल्मान तो नहीं हूँ पर आपको थैंक्यू कहना चाहता हूँ बस नई सर थैंक्यू भी ना करें निगल जाए इससे पहले कर दो Mr.Debater Welcome back Mr.Debater Welcome back Unmute कीजे प्लीज यार डिबेटर यार तीसे दफ़ाए हो यार क्यो टाइम जाय करते है यार Unmute करो भाई Okay forget it नहीं बोलना ना बोलना आगे जलते हैं जी जिसके ओपर हम बात कहते हैं और इसके हिंदी उडू ट्रांसलेशन भी लेके आते हैं आप सब के लिए ये वली किदर कई ये वली ये जिनाभ ये कुरान की सिंगल आयत है जिसके ओपर मैंने अभी आपको दस चीज़े दिखाई हैं एंड वेंड दा सोल्टर यूनाइट इंटू टू टू इस वज़ा से के जवज जवज से निकला है जवज हमेशा दो के तर्मियान होता है पेर बनाते हैं पुरान में अल्ला कहता है साहिद भाई इस जी को सुनिएगा जो मैंने भी आपको साथी तफसीर सुनाई थी ना दो रूहें दो जोडे दो जोडे में डाला जाएगा एंड सोन और सोफोर्ट जो आपने छे डिफरेंट तफसीर के रेफरेंस में स्कॉलर्स आपस में कुत्ते की तरह लड़ रहे हैं वो सर इस एक सिंगल आयत के पर लड़ रहे हैं कि इस आयत का मतलब क्या है जब जान्वरों के जोड़े मिला जब जान्नों के जोड़े बना दी जाएंगे यानि टू-टू कपल्स मना दी जाएंगे वट ड़स आइट मेंस क्यामत के ताइम पर जोड़े सोल्स के जोड़े बना दी जाएंगे साहिल देखो जो मुहम्मद था ना साहिल, वो सिर्फ और सिर्फ ले में बात करता था, कि एक पॉइम बन जाए, एक पॉइटरी बन जाए, अब साहिल अगर इसको पॉइटरी की सुरत पर पढ़ना है, तो आप मुस्से बहुत अच्छी तरी के से पढ़ सकते हैं, जरा आप इसको पॉइटरी की सुरत में पढ़ के दिखाएंगे, पहली साथ आई थे, तो आपको पॉइटरी समझाएगे, लगाए स्टार्टिंग क्या आयत, इजा शम्सु कुविरत, मैं ले ले लगाओ, उपर से लगाओ, ये ले, जी से, बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम, इज इस्द्व कुविरत, वइधा नजूम कदरत, वइधा अजिबान सुयरत, वइधा यिशार उथ्द्ईल्त, वइधा यजजड़ वष्शु वश्रत, वइधा दिखा वच्रत, वच्हानल् वाइधन नफूस जूआज़द वाइधन लुदे तो सूइलत। शाहल भरी आप खाना खा रहे थे मैंने डिस्ट्रप किया आपको, आप मुझे बताय थे तो मैं थोजी दिर बात कर वल देता। लेकि थे क्यों आप आना खाते भी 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 बोल दिया। तो सालवे आप देखें कि ये ता और हा और ता का बनाना था, एक जोर मनाना था, एक पोईटरी बनानी थी, अब प्राब्लम यह है कि मुहम्मद अपने जमाने में पोईटरी किया कि चला गया, अब बाद में स्कॉलर्स आपस में टक्रे मार रहे हैं, कि यार इस चीज को एक आक सर्थ को आहिए में अपने जमलिः एकस्प्लेट कर दी आ, हर आयत के पीछे मुसलमान टक्रे माररे हैं खोतों की तरह, जिस्तरा मेंडे ze होते हैं, जब आपस में बीजने आ पáलोता okay आप मस्ती बीजलेगे हैं एंडिया होता है बड़े बड़े ऐसं बड़े ग्रायंड में बकरे हाते होंगे डेट सार राठी हो एंडिया दिया ओंडि मंडी लगती है की तरह लगे हुई हैं देखने के लिए, क्यूंकि कुरान को सचा थाबद करना है, और कुरान सचा थाबद हो नी रहा, और उनको थमझ नहीं आ रही कि यह क्या करें, इसको कैसे साबद करें, यह देखें अब दुबारास इसको पढ़ते हैं, एक दा फिर पर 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 एक और कहा हर जमात अपने जैसों में मिल जाएगी, जमात जैसों मिल जाएगी तो यह more than two होगे, more than two होगे, लेहादा we have a problem, तो लेहादा दूसरी रवायत है, कि वो दो शक्स जिनके आमाल एक जैसे होंगे, वो यहां तो जन्नत में साथ रहेंगे, यह जहन्नम में साथ जलेंग दो दो शक्स, अबे यार दुनिया में किसी भी दो शक्स की एक जैसे हमाल कैसे हो सकते हैं, लेहादा we have another problem, इसलिए अधर तूमर से एक तीसरी रवायत आई, इसायर की तफसीर पूची की तो फरमाया, नेक लोगों के साथ नेक लोग मिल जाएंगे, और बदों के साथ अब ये दो से ददा की गेम हो गई, लेहादा ये तीसरी रवायत भी खराब हो जाती है, लेहादा फारू के आदम से पूचा गया, तो इसायर की तफसीर तो सब खमोश रहे, तो आपने फरमाया, मैं बताऊं, आदमी का जोड़ा जन्नत में ऐसा होगा, इसी तरीके से जह ये शुरूवली चीज़ा जिरफ अर्भी में बता दिया गया है, यानि के सीधे हाथ वले अमाल वले, उल्टे हाथ के अमाल वले, और सबकत ले जाने वले अमाल वले, लेहादा वन सेगें, डैस नौट इवन प्राबलम, छटी, मुजाहित वरमाते हैं, हर किसम के लोग ए इबने कसी ने सुट ठीक कह दिया है, लेकिन फिर एक और कोली है कि अर्श के पास का पानी का दरिया जारी होगा, चालिस साल तक बहता रहेगा, बड़ी नुमाया चुरान हमें होगा, इस से तवाम मरे सड़े गले उगने लगेंगे, इसी तरह हो जाएंगे जो इने पैच लिए जाएंगे, फिर रूहें छोड़ी जाएंगी, और हर रूह अपने जिसम में आजेगी, यही माइना है इस आयद का, लो जी, होगा कुछ यूँ, इसके पीछे पूरी बुखारी कहदीस है, जो कि मैंने एक जमाने में आप लोगों को पढ़ा दी वी है, बलके पिछल वाला मेहराब जो है, वो उनके सर के उपर बाकी देगा, सिरफ वो बोटी देगी, बाकी सारे हडियां मन जाएंगे, mercifulness जाला देगा, फिर उनको अल्ल्ह एक नहर में डालेगा, जिसको आपने हयात क कि नहर का जाता है, तो उसके अंदर अनल्ह उनको डाल देगा, वो फि रूअ उस वकद अलाई डालेगा, नहीं है वे निद्र प्राबलम, कि अगर रूष वकद डालेगा, तो फिर अजाब के स्कोर है, जिसम को अजाब तब तक नहीं हो सकता, जब तक रूष के अंदर नहीं होगी, क्योंकि अजाब रूष हुने करना है, इसी वैसे लह यह नही here is, कि ये आठ्वी के नुवी चीज़ बताई गई है यहाँ पर फिर मसला है, आगे जलते हैं, यानि रूहें जिस्मों में मिला दी जाएंगी, कि रूहें जिस्मों में मिलाई बाद में गई है, तो अज़ाब किसको बाबाजी के ठुले को किया है, और ये मायना भी बियान क जाएंगी, लहादा इसका ताज़कात फिर में फिर रिशाद होता है, और जमूर की किराभी यही है, आगे वली आएद आगी, आठ डिफरेंट बाते बताई गई हैं, सिर्फ एक आएद के लिए, और कोई एक दूसरे से मिलता नहीं है, ये कौन सा इसलाम कलियर इसलाम है, कैसा कलियर इसलाम है?